पती पतनी दा चगड़ा सुल्जोन आये शक्स दा कतल कार दिता गयाए दरसल पती पतनी आपस देविच चगड़ रहे सी एक शक्स जो की पती पतनी दा चगड़ा सुल्जोन आया वो पतनी दा जानकार सी ए गाल पती सहार ना सक्या था पती ने हाथ दे विच हतोड़ा चक्या अते सिदा उस शक्स दे सिर दे विच दे मारे आजस्तो बाद उस शक्स लहू लुहान हो गया ते उस दी मौत हो गई अब डी खबर है पती पतनी दे चगड़े दे विच पैन करके एक शक्स दी जान चली गई है शक्स दा थोड़ा मार के कतल कर दिता गया है पती पतनी आपस दे विच चगड़ रहे सी उस चगड़े दी अवाज उस शक्स तक पहुंची चीकन चिलाउन दी जिस्तो बाद हो च अगड़ा सुलजोन दे लई उना दे कर गया जद पती पतनी लड़ रहे सी ता उसने विच बोलन दी कोशिश कीती ता शिराब भी पती जो की शिराब दा बहुत आदी है उस वेले भी शिराब दे नशिच सी ता उसने थोड़ा चक्या ते उस शक्स दे सर्दे विच दे मा जिस करके उस दी मौध हो गई है ता बड़ी घबर है हर्याना दे पंचकुला दे सेक्टर भी तो सामने आ रही है जथे एक शक्स दी हतोडा मार के हत्या कार दिती गई या उस दा कतल कार दिता गया है दास दिये के मृतक दी पहचान हो गई या उस दा नाम जगतार है अते ओ फतेपुर सेक्टर भी दा नवसी है कराय दे मकान दे रही दा सी ए पती पतनी भी प्रवासी सन इना दे वलो एक कराय दे मकान दे अपना कार बसाया होया सी अरविंद जो की मौल्जम है जिसने हा तोड़ा मार आई ओ शिराब पीन दा बहुत ज़ादा दी सी रोजाना शिराब पीके करदे वेच चगड़े करदा सी बीते दिन भी ओ चगड़े उसे तरीके दनाल कर रहा सी ता पतनी दा जानकार जैस दा नाम जगतार दसे आ जा रहा है ओ मोके दे पहुच दा है लड़ाई चगड़ा सुलजाओन दी कोशिश करदा है पतनी दा पाक पूरदा है बस पती नूँ ऐसे गालते गुसा आजान दा है अते उ सदा उस दे सर्दे विच दे के हथोड़ा मार दन दा है जिसकार के लहू लोहान हो जान दा है अते अस्पताल पहुंच दे उस दी मौत हो जान दी है तब अधी खबर है पुलिस अर्विंद नू लबबंदे लई केडियां कोश्या कर रही है जिस दे वलो उस शक्स दा बेरहमी देनाल कतल कीता गया आओ जान रात के टाइम इंफर्मेशन मिली थी यह उस्पिडल से रुका आए था यह प्रोड़ लड़का के लिया गया जिक्तार से नाम है उसका तो किस तरह से मढ़र हुआ इसका वह एक अर्विंद नाम का वेक्ति है वैसे तो जुपी करेने वाले पिछे यहां पर मरला दो में किराये पर रहते हैं और यह राज मिस्त्री का काम करता है टैल पत्थरगा तो इसके साथ जान प्शांत यह आना जाना था इसके साथ रात को भी जिक्तार सिंग अपने उनके गर गया हुआ था वहां किसी बात को लेकर तो तुमर में उपी उसने ठाक किया है तो अभी किसी की गरफता रही है नहीं यह अभी कुछ नहीं करें टीम लगें बीचे हैं हमारी टीम भी जा चुकी है